नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर धीरज और आज मैं बताऊंगा आपको पांच ऐसी हैबिट्स जिनके ज़रिए आप अपने बेली फैट को कम कर सकते हैं। जी हाँ, बेली फैट जो कि आपके विसरल फैट भी कहलाता है, ये विसरल फैट जो होता है, बाकी फैट को कम करना तो मुश्किल होता ही है, लेकिन विसरल फैट यानी बेली फैट को कम करना और भी थोड़ा मुश्किल होता है। सो दोस्तों, आज मैं आपको पांच ऐसी हैबिट बताने वाला हूं और उसको देखने के लिए मेरे वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा और मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करके दोस्तों में शेयर करके आप अपने कमेंट्स भी मुझे बताइएगा कि क्या ये टिप आप फॉलो कर रहे थे अपने बेली फैट को कम करने के लिए। सो दोस्तों, शुरू हो जाइए। सबसे पहला टिप है कि आप उतना ही खाइए जितनी भूख लगती है। एक रिसर्चर के मुताबिक ये देखा गया है कि अगर हम ऐसी हैबिट डाल लें कि भूख लगने पे ही खाएं तो आधा काम जो है न्यूट्रिशनिस्ट जो है, डाइटिशियन, उनका ख़त्म हो जाएगा। सो ये रिमार्क है उनके। सो दोस्तों, भूख लगने पे ही खाइए कहने में तो बड़ा आसान लगता है, लेकिन अगर आप ध्यान देंगे तो जब भी आप स्ट्रेस में होंगे, जब भी आप थोड़ा मूड आपका डिसऑर्डर होगा, जब भी आप थोड़ा सा डिप्रेस होंगे, तो आप ज़्यादा खाना खा जाते हैं और आपको पता भी नहीं चलता है। उसका कारण है कि हम, हमारा ब्रेन उस थिंकिंग में लगा रहता है और हम उसको, उस स्ट्रेस को डील करने के लिए थोड़ा ओवर कंज्यूम कर जाते हैं। यहीं पर सारा खेल गड़बड़ हो जाता है। कैलोरीज ज़्यादा इंटेक हुई, बर्निंग कम हुई। तो मैं हैबिट्स के बारे में बता रहा हूँ, मैं एक्सरसाइज के बारे में नहीं बता रहा हूँ दोस्तों, आज हैबिट्स के बारे में। खाना क्या है ये आपको मैं अलग अगले वीडियो में बता सकता हूँ, अगर आप कमेंट करके मुझे कहेंगे कि ऐसा बताइए। हालांकि मैंने एक वीडियो ऑलरेडी बना रखा है किस तरह के खान पान से वेट लॉस होता है, बेली का भी फैट लॉस हो सकता है, किस किस एक्सरसाइज से वेट लॉस हो सकता है, इसका भी वीडियो मैं बना चुका हूँ। सो दोस्तों, दूसरे नंबर पॉइंट पे आ जाते हैं जिसको कहते हैं हम टेलीविज़न जो है वो टाइम कम कर दें। टेलीविज़न टाइम कम करने से क्या होता है कि जो बेली फैट है वो नहीं डिपॉजिट होता है। ये भी साइंटिफिकली देखा गया है कि जब हम बेली फैट, जब हम टेलीविज़न टाइम ज़्यादा होता है, हम ज़्यादा मेरा जो कैलोरी होगी, जो कैलोरी कंज्यूम करेंगे वो बेली फैट की तरफ डिपॉजिट होता है। तो टेलीविज़न टाइम आप कम कर दीजिए लाइंग पोजीशन में। और और तीसरा पॉइंट है कि आप बार बार मूव ज़रूर कीजिए। आप ऐसा नहीं हो कि आपने बस एक बार एक्सरसाइज कर ली और रेगुलरली एक्सरसाइज कर रहे हैं तो आपका वेट लॉस होगा, ऐसा नहीं है। आपको एडिशनली ये बात ध्यान रखनी पड़ेगी कि आप बार बार पूरे दिन में मूव करते रहें, हो सके तो थोड़ी बहुत एक्सरसाइज भी कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ मूव करना, जैसे प्रिंटर आपका रखा हुआ है दूर में तो आप आप आराम से उसको यूज़ करने के लिए आप बाहर जा सकते हैं, दूसरे कमरे में जा सकते हैं। आजकल सुविधाएँ ऐसी हो गई होंगी, सब कुछ बगल में होता है। तो ऐसे में चीज़ों को इस तरह से रखना है कि आपको आपको दूर तक जाना पड़े, मूव करना पड़े, आपको स्टेप अप करना पड़े, इस तरह की चीज़ें करनी है जैसे कि आप बार बार मूव करें या थोड़ा बहुत स्क्वाट्स कर लें। ये तो हो गई मूव करने की बात, बार बार मूव करने की बात। इसके अलावा अब आती है बात स्लीपिंग की। स्लीपिंग इतना होना चाहिए, एडिक्वेट होना चाहिए, वरना कम स्लीप करने के ज़्यादा नुकसान है। आप सोच रहे होंगे ज़्यादा स्लीप की बात मैं करूँगा। कम स्लीप करने से क्या होता है कि जो कैलोरी होती है वो आपके बेली की तरफ रीडायरेक्ट हो जाती है, ये रिसर्च में पाया गया है। तो हम अगर कम सोएंगे तो जो फैट होगा वो डिपॉजिशन नॉर्मली तो होता है स्किन के अंदर में, लेकिन जब हम कम सोते हैं तो ये इसकी डायरेक्शन यानी जो फैट है, फैट जो बना है क्योंकि वो बर्न नहीं हो पाया ठीक से, उतनी एक्सरसाइज आपने नहीं की, उसकी जो डायरेक्शन है वो बेली की तरफ हो जाती है, विसरल फैट की तरफ हो जाती है। सो ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। तो लास्ट में जो पॉइंट आता है दोस्तों, आपको अकाउंटेबल बनना है, यानी कि आपको ज़िम्मेदार बनना है। ज़िम्मेदार शब्द तो बहुत अच्छा शब्द नहीं बोलूँगा मैं, आपको किसी कोई निष्ठा होनी चाहिए किसी के प्रति। जैसे कि आप किसी को फ्रेंड मानते हैं, उसके लिए कुछ करना चाहते हैं, तो आपकी सबसे अच्छी निष्ठा जो है मेरे हिसाब से आप अपने समाज के प्रति अगर होते हैं तो वो हैबिट भी आपको फैट बर्न करने में हेल्प कर सकती है, खासकर बेली फैट। देखिए दोस्तों, जब मैं पार्क जाता हूँ तो मैं कई बार ये ध्यान में रखता हूँ कि नीचे में जो कंकड़ पत्थर हैं पार्क में, वो नीचे झुक करके उठाए जाएं। ऐसा करने में आप या तो स्क्वाट करके उठाएं, लंच करके उठाएं या बेंड करके उठाएं, उसमें आपको चॉइस कर लेनी है, जो आपके लिए बेस्ट हो वो करें। लेकिन आप अगर ऐसा करते हैं तो आप सोसाइटी के लिए कर रहे हैं, किसी को वो कंकड़ लग नहीं जाए, पत्थर लग नहीं जाए। अपने दोस्त या अपने किसी भी आ, इस आ, मतलब अपने संबंधी के लिए आप अपने को अकाउंटेबल मानिए, ये है अकाउंटेबिलिटी। दोस्तों ये सारी टिप्स मैंने किसी एक वेबसाइट पे देखी और मैं अपने सब्सक्राइबर और होने वाले सब्सक्राइबर के लिए भी ये टिप्स लाना चाहता था, इसलिए मैं ये टॉपिक लेके आपके सामने आया। आपको कैसे कैसा लगा आपको ये वीडियो मेरा, आप ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइए और ये ज़रूर बताइए कि क्या ये टिप फॉलो करने से आपको फ़ायदा हुआ आने वाले कुछ हफ्तों में। आपका दिन बहुत बहुत शुभ हो। अभी मैं लेता हूँ आपसे विदा। नमस्कार।